फोर प्येस के हाउस प्लान तो इसमें देखिए जो प्लान है फोर बेडरूम अपनो आपको देखने कमी लगाते हैं क्योंकि इसमें जो चीज हमने रखा है यहाँ पर तो यहाँ पर जो है जहां जिसको पास साइड में जगा नहीं है उसके लिए भी सही है और जिसके बाद स साइड में कोई भी प्लाट हो तो देखिए क्या बात है इसमें जो है जो प्लान है इसके साथ पहले स्टार्टिंग में जो है इधर जो डिस्टैंस है 35 फीट 8 इंच तो इधर का डिस्टैंस है और इधर में जो है 45 फीट 8 इंच तो टोटल जो इसके स्क्वाइर फीट है न 1500 उसका मतलब 1500 sqft मेm 4 भी इसके हाउस lahjar तो स्टार्टिंग में देखिए क्या क्या चीज़ इसमें तो स्टार्टिंग हम कैसे करेंगे यहाँ पार इससे जो स्टार्टिंग है तो यहाँ पार है एंटरन, एंट्री तो तो इधार एक जगा है उसके बाद यहां पर जो है gate इसके बाद इधार एक living room या waiting room तो 10 feet या 10 feet और 9 feet 6 inch का एक room यहां पर एक door ओके जो डोर इधार खुलेगा तो कैसे होगा two door इधार आएगा इससे open हो जाएगा gate जो है इधार आपको collapsible gate इससे दिखने पर मिलेगा ठीक है उसके बाद हो गया next जो है इधार आम डोर का इससे provision रखेंगे यहां पर डोर जो डोर के बाद यहां पर एक bedroom bedroom है इधार तो bedroom का जो ले इधार जो एक size है 12 feet और दूसरा side में 14 feet तो standard size का एक bedroom है इधार next के बाद इधार भी एक door हम provide करेंगे इससे ठीक है तो यहां पर kitchen kitchen तो एक kitchen यहां पर हमने provide क्या है ठीक है 9 feet और इधार 6 feet kitchen और इधार जो है dining तो 9 feet 7 inch distance है इधार बाकी जगा है इधार 9 feet 5 inch तो इसके अंदर आपको इसका जगा मिल जाएगा तो इधार जो देखिए जो जगा है ना इधार इधार आप डाक इधार भी डाक इधार भी डाक सकते हैं अगर आपको side में 3 side block है तो आप डाक तीउस करके यहाँ पर वीड़ो पोवाइट कर सकते है ठीक है यह optional मैंने यह लिए रखा है ठीक है next जो है और एक बात इधार जो है ऐसा है इधार door यहाँ पर भी एक bedroom bedroom तो इसका size distance this side 12 feet और इस side में 14 feet ओके इसके बाद देखें यहाँ पर stair तो आप stair इधार से हम शुरू करेंगे उसके बाद यहाँ इधार 10 feet जागा रखेंगे और इधार 8 feet 6 inch आगा रखेंगे तो इसमें आपको क्या होगा trade जो है आपको 10 inch रखना है और riser जो है आपको 6 inch height रखना है ठीक है तो इसमें क्या होगा आपका building का जो है height के सबसे 10 feet height के सबसे आपके मिल जाएगा ठीक है इसके बाद देखें यहाँ पर तो आप हो गया तो यहाँ पर जो है building height अगर 10 feet है तो आपको इधर इस stair से आप घर के उपर जास है ठीक आप देखें इसमें कितना stair है टेरडाइजर height set कर दीजे चले उसके बाद next हम यहाँ पर drawing hall तो drawing hall यहाँ पर जो है इसको हम provide करते है इधर जो distance है 14 feet ओके और बाकी इधर जो distance है 14 feet के बाद देखें 14 feet है इधर और internal जो और एक distance है 16 feet 16 feet 14 by 16 के एक drawing hall तो घर के अंदर आने के बाद drawing hall dining kitchen उसके बाद यहाँ पर एक वास basin रहेगा इधर तो इधर जो है एक डोर इधर भी एक डोर इधर दोर इधर भी डोर ठीक है इसके बाद इधर जो है बाद प्लास लेट इधर एक टोईलेट और बाद तो कमोन बाद इधर जो है 5 फीट और इधर जो है 6 फीट उके इधर जो है 5 फीट और इधर 6 फीट उसके बाद इधर जो है धर आ जाएगा आप ऑप्शोनल स्टेर के नीचे भी एक टोईलेट रेक सेकते हैं यह आप्शोनल है इसके बाद देखिए इहाँ पर एक बेडरूम है तो इसका डिस्टेंस 12 फीट और इधर जो है 14 फीट इसके बाद इधर भी एक बेडरूम है फोर्थ बेडरूम तो इसका भी साइज 12 फीट और इधर 14 फीट ऐसे करके हम प्लान तो खतम कर दिया उसके बाद इसका जो टोटल जो इसका इसका कॉलम कहाँ पर आपको रखना चाहिए तो कॉलम यहाँ पर बहुत ही एक कॉलम का पाट ऐसे ही आएगा क्यूकि इसमें कॉलम थोड़ा सा चेंज हो जाएगा तो थोड़ा सा change हो जाएगा क्योंकि इसमें थोड़ा सा इधार देखिए तो यह जो आपका यहाँ पर जो जो जॉइंट में आपको column provide करना होगा क्योंकि इसको joint में column चाहिए ठीक है तो ऐसे column यहाँ पर दो column आ जाएगा इसलिए मैंने इसको यह पर दिखाया है, आपको अगर कोई भी modify करना है आप खूद कर सकते, इसके बाद यहाँ पर जो column है आपको बड़ा सा column ऐसे provide करना है एक साथ, तो इसके बाद ऐसे करना है, ठीके, और यहाँ पर जो distance है, 16 feet का distance है, तो आपको इधर एक column provide कर देना है, इसके बाद जो इधर distance है, वो तो आपको अपना पाजाएगा, और इसका जो outside wall इसमें 5 inch wall है, और inside wall जो है 5 inch का wall, तो आप देखिए इस plan को, कोई भी change है तो आप कर सकते, वीडियो पसंद आए तो like और share कर देने,